हाई दिस इस मनीशा सिंग स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल पर फ्रेंड्स आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपकी प्रिप्रेशन भी बहुत अच्छे से चल रही होगे तो आज की वीडियो होने वाली है बहुत ही यूनिक क्योंकि बह लोग ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं फटा फट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं लेकिन स्लेवस जानने से पहले जो बच्चे न्यू है फर्स टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं उनको बताते चलू कि यहां पर आर्मी मेस रिकूटमेंट की जो है क्वालिफिकेशन भी दिया जाएगा ओबीसी को त्री येर्स का एसस्ट को फाइव येर्स का मिलेगा रही बात फॉर्म की फी की तो जेनरल ओबीसी और एडबलुए से हंड्रेड उपी चार्ज लगेंगे एसस्ट और फीमिल कैंडिडेट्स का यहां पर कोई चार्ज नह की लगने वाला है क्वालिफिकेशन की अगर बात की जाए टेंथ टूइल्थ और हाइयर क्वालिफिकेशन मतलब कि पोस्ट वाइज नहीं वैरी करता है उसके बाद अभी हम लोग देखेंगे सेलेक्शन की प्रोसेस के आपका सेलेक्शन जो है किनकीने स्टेज से गुजर से बाद होगा तो चलिए फर्स्ट आफ बताते चलों आपका सेलेक्शन फोर स्टेज पर डिपेंडेबल रहनी वाल है फर्स्ट होगा रिटेन एक्जाम ऑफ-लाइन पेपर होता है सारे डिफेंस के एक्जाम में आफ-लाइन ही पेपर लिया जता है उसके फिजिकल या फिर इसके बाद डीवी यानि की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फिर जाके आपका मेडिकल होता है तो आपने पोस्ट भी देखा कि इतना अच्छा खासा है सेलेक्शन की प्रोसेस भी समझ लिए हो तो आप यह सोचो कि आप अपने कैसा त्यारी करोगे कहां से त्यारी करोगे कि आपको एक सीट मिल जाएगी तो चलिए आपके बेहतर त्यारी के लिए आपको एक बुक सजेस्ट कर देती हूं फ्रेंट्स यह है चक्छू पब्लिकेशन की तरफ से न्यू बुक इंडियन आर्मी एमी इसके लिए बेस्ट बुक रहने वाल है इसमें फ्रेंट्स आपको जो है अठाइस सो पचास प्लस वस्तुनीष्ट यानि कि आपका अब्जेक्टिव कोश्चन है व्याख्यात्मक हल सहीत और यह आपको एस पर न्यू पैटन मतलब न्यू एक्जाम पैटन और सेलेबस के अकॉर्डिंग इसमें सारा कुछ बताया गया है आगे आप यहां प अच्छा से सारा कुछ एक्स्प्लेइन कर रखा है तो अगर आप भी इस बुक को खरीदना चाहते हो तो मिल जाएगा आपके नियरवाई बुक के स्टोर्स पे तो आप जाके अपने नजदी की किताब दुकान से इसको खरीद सकते हो चलिए फ्रेंस पहले हम लोग देख है कि एक्जाम की क्या पैटर्न है एक्जाम में आपको रहेगा हंडेड कोशन हंडेड मार्क्स के लिए टाइम मिलेगा टू आवर्स का निगेटिव मार्किंग भी रहेगी 0.25 का यहां पर सबजेक्ट वाइस अगर बात करें तो रीजनिंग के 25 कोशन 25 मार्क्स के लिए मै हो कि एक्जाम की पैटर्न तो आपको क्लियर हो गई होगी रही बात कि प्रिवियस येर कट अफ क्या रहा था एक्जाम में तो वो भी मैं आपको क्लियर कर देती हूं कि जेनरल और EWS वालों का था 50% मतलब कि 50% पे उनका सेलेक्शन हुआ था OBC and SCST का था 40% बट आपको ने तो आप अपने एक सीट वहाँ पर अचीव कर पाओ इसके लिए आपको बहुत जरूरी है कि आप इससे अच्छा स्कोर करके लग तो चलिए फिलहाल मैं आपको Mathematics के Numerical Attitude के एक्जाम सेलेबस को क्लियर कर देती हूं कि एक्जाम में आपको किस-किस चैप्टर के कोश्चन आएंगे तो फिलहाल चलिए हम लोग Maths का देख लेते हैं सबसे फर्स्ट आपका रहेगा कोनिक सेक्षन देन आपका डेटर्मिनेंट से क्वेस्चन पूछेगा फिर आपका थ्री डाइमेंशन चैप्टर होने वाला है आफ्टर डैट इक्वेशन है मेंसुरेशन इसमें आपको सेलेंडर, कोन एन स्फेर, तीनों से पूछेगा उसके बाद आपका नंबर सीश्टम रहने वाला है प्रोबैबिलीटी रहेगा प्रोफित और लौस रहेगा पर्मुटेशन कॉम्बिनेशन अंड प्रोबैबिलीटी रहेगा परसेंटेज रहेगा रेश्यो और प् and work and time करेगा so I hope कि जो मैंने आपको exam syllabus बताए है mathematics के regarding आप इसको समझ पा रहे होंगे और syllabus थोड़ा vast है जैसे कि अभी आपका reasoning, English and general knowledge की भी syllabus है तो वो आपको मैं upcoming video में बताऊँ क्योंकि एक ही video में इतना possible नहीं है बताँ पाना फिर आप लोग भी बोर होने लग जाओगे तो वो मैं आपको next video में जो बाकिस लेवा से बता दूँगी और अगर इसके regarding full detail video आप देखना चाहते हो post के regarding तो मैंने already upload कर रखा है another video में आप जाके देख सकते हो और अगर मेरी video पसंद आई हो बाबाई टेक केर